Hello everyone, welcome back to Magnet Brains, this is Kushi Bhattnagar और आज जो हम DIY करने वाले हैं, वो हम DIY करने वाले हैं, CD की help से बनाने के हम एक photo frame जिसमें हमें जादा material भी नहीं require होगा, बस चाहिए रहेगी CD और थोड़ा बहुत daily use का material जिसके थूँ हम बहुत ही beautiful सा photo frame बनाने वाले हैं, जो कि आप किसी को gift कर सकते हैं, अपने ले खुद के लिए बना सकते हैं, और enjoy कर सकते हैं से बनाना, तो चलिए start करते हो, देख लेते हैं कि कितना material required है हमारी photo frame के लिए So, जो material हमें required है हमारा photo frame बनाने के लिए, वो सबसे पहले आप मेलिया में चाहिए एक cardboard, तो आप एक cardboard का rectangular या square shape का piece ले लिजे, उसको particularly उस shape में cut कर लिजे, After that, you need a basic things, जैसे कि आपके एक pencil चाहिए, फेविकॉल चाहिए, scissor चाहिए, cello tape का हम use करेंगे, और जिसके through हम अपना photo frame बना रहें, which is a CD, तो हमें कुछ वे CDs चाहिए होगे, जिनके through हम बनाएंगे अपना photo frame, और आपको paint करने के लिए paint colors चाहिए होगे, paint colors में you just need a black color, हम सिफ ब्लाक का यूज करें तो आपको black ही color चाहिए and a paint brush, that's it, इसके अलाब आपको कोई और material required नहीं होगा to make a photo frame, तो इतनी से limited material के साथ हम बहुत ही प्यारा सा photo frame बनाएंगे, तो चलिए start करते हैं, तो सबसे पहले हम CD को cut करेंगे, आपको cut बहुत आराम से करना है, और में convert कर लेंगे, like this आपको इतने small small pieces में से convert करना है और आपको एक जगे पे रखते जाना है, so that you can stick it later, okay, तो आपको इस तरीके से convert करते जाना है CD को इस छोटे-छोटे small pieces में, okay, तो यहाँ पे हमने taping इसले कर रखी है, जिसे कि आपका जो paint color है वो भाहर फैरेना और एक boundary, एक margin बनी रहे और मैं sponge से paint कर रही हूँ, तो मेरे लिए बहुत सिंपल हो जाएगा, जैसे कि यह color बहार आ सकता है, अगर मैं सरफ यह बिना tape लगाए करोंगी, तो tape लगा कि color बहार ने आएगा, if you are using brush also, तो भी आपके लिए अच्छा है, एक boundary जो है वो बनी रहेगी और आ सो देखिए हमने इसको बहुत ही अच्छे से paint कर लिया है, और यह टेपिंग करने के कारण के थोड़ा neat and clean paint हुआ है, अब टेपिंग नहीं करते तो फैला फैला दिखता कहीं से कुछ boundary बगड़ी होती, कुछ होता तो वो उससे जादा बेटर है कि यह हमने टेपिंग के कार है ऐसी आपको भी remove कर देना है, अब हम stick करना start करेंगे हमारे, हमने जो CD के pieces करके रखे हैं उन्हें हम यहां पे stick करेंगे to make our frame beautiful, so let's करें हम पासती कि यह आपको करते हैं यह शुब करें दोशना हoga जजब बगड़ी करेंगे लेर को वोचो में नहीं करेंगे जयरूब एिस अ करेंगे हमारे, हम हमेंगें मागे बगब आदता जयव होता झाले हमाग सीजार झाले दोळस्ट बटỹ puede कि अधकश्र, जवस्ण Geld सो हमने पूरे ग्लास से याने की हमारे जो सीडी के हमने स्मॉल स्मॉल पीसिस किये थे उनसे ये पूरे चीजों को कवर कर दिया है अब आपका ये फ्रेम आलमोस्ट रेडी है बट इसको और फिनिशिंग देने के लिए अब हम जो इसकी बीच में स्पेस छूटी हुई है इस क्या करेंगे हम इसे भी ब्लाक कालोर से पैंट कर देंगे और उसक बाद बीच में हमें इच्छी से फोटोगों स्टेक करेंगे तो चलिए स seminar करते हैं उसके बाद हमें और फिनिशिंग देनी है अपने फ्रेम में तो चलिए फराफट से स्टार करते हैं झाल झाल अब फोटो फ्रेम इस रेडी जो हमने सीडी के हेल्प से बिनाया है और हमने यह सीडी के पीसे स्टिक करके स्वेफ और स्वेरी लिमिटेड मटेरियल का यूज करके हमने इतना अच्छा फोटो फ्रेम हम बना सकते हैं किसी को गिफ्ट कर सकते हैं और बस आपको यहां बीच में एक फोटो स्टिक करनी है so that आप किसी को उसकी फोटो स्टिक करके आप उसे गिफ्ट भी कर सकते हो like this आप फोटो को स्टिक करके उनने गिफ्ट कर सकते हैं और अपने घर को बनाना था उपने फोटो फ्रेंस और आप अपने लाउने इसने बना सकते। अगर को डेकोरेट करें. So, I hope you all enjoyed this DIY. ऐसी interesting DIY के साथ हम फिर मिलेंगे next video में. Till then you can wait or watch videos on Magnet Brains but do not forget to like, subscribe and share. Thank you.